उधारण 6 क्या समांतर शेणी 5 11 17 23 जो की अनांतक है का कोई पद 301 है कारण सहीत लिखिए हल यहां यहां ए बराबर 5 पहला पद हमारा 5 है तो एक अमान 5 हुआ सारवांतर जो है वो हम निकालते हैं दूसरे पद में से पहले पद को घटाएंगे हम तो दूसरा पद है 11 पहला पद है 5 घटाने पर हमें सारवांतर डी जो मिला 6 माना एनवपद एनवपद 301 है अर्थात अर्थात ए एन बराबर 301 है हमें एन का मान हमें यहां एन का मान ग्याद करना है इसी लिए ए एन बराबर हम जानते हैं सूत्रोता ए धन कोश्टक में एन रिण एक कोश्टक बन डी यहां एन जो है वहां हम 301 लिए है तो एन की जगह अस्थान पर 301 बराबर एक का मान हमारे पास 5 है धन हमें एन का मान ग्याद करना है तो एन रिण एक और डी के स्थान पर हम 6 लिखेंगे क्योंकि यह सर्वांतर हमारे पास 6 है या 301 बराबर 5 धन कोश्टक खोलेंगे हम यहां तो एन को 6 एन से उगड़ा होंगा 6 एन रिण 6 या 301 बराबर 6 एन और 5 रिण 6 कमान रिण एक होंगा या 6 एन बराबर रिण एक का पक्षान्तर करेंगे तो धन एक होंगा 301 धन एक 302 या एन बराबर 302 बटा 6 इसे जब हम दो के पहाड़े से काटेंगे दो से कटेंगा अन्श और हर तो हमें प्राप्त होंगा एन कमान 151 बटा 3 चूंकि एन पदों की संख्या है अतहा एक धनात्मा पूर्णांक होना चाहिए इसलिए 301 दी गई समांतर शेणी का कोई पद नहीं है या इस उधारन का हल है